हलो एवरिवन वेलकम टू नामदेव अकेडमी इस वीडियो के अंदर अपने बात करेंगे सेट नंबर 19 के बात करेंगे लेक्ट्रिकल इंजिनियरिंग के प्रिविस एयर के क्यूशन्स कर रेपन जो पूचे गए थे आरारबी के अंदर अससी के अंदर और डीमर्स के अंद एस से थो कापे क्यूशन्स हो जाएंगे लेकिन अपने उन क्यूशन्स को इस की मार देते हैं जो क magically कुशन्स होते हैं बनेंट कि츠 अपने को पताना कि जो अरेलजिशी सर्कूइट होता इसके अंदर अपने को राराइल्स पर एलक्टिक क्रण्ड क発 बनेगी है जसे अध def क्रण्ड के बात हो ओ रही है अगर अपने बात करेंगे RLC सर्कूइट के तो यहाँ पर अपने उपता दे रहा है कि series resonance या parallel resonance है, qsian में कहीं पर भी नहीं दे रहा है, लेकिन अगर अगर आपने बात करेंगे, option में भी अपने को parallel series दे रहा है, तो यहां पर देखे गा, यदि अगर अपने बात करेंगे, resonance पर condition क्या होती है, resonance की condition यह होती है कि वहाँ पे आपका XL और XC आपका बराबर हो जाता है resonance की condition यह होती है कि वहाँ पे आपका inductive reactance और capacitive reactance बराबर हो जाता है इसलिए circuit का जो total impedance है वो किसके equal हो जाता है R के equal हो जाता है यदि resistance minimum हो गया रेजिस्टन से यहां पर minimum हो गया, impedance को अपन किस तरह की से देते हैं, अगर r square plus xl minus xc का whole square से देते हैं, अगर series की बात करें, तो यहां पर यदि z minimum हो रही है, z की value minimum हो रही है, तो current की value क्या हो जागी, maximum हो जागी, इस तरह की से अगर आपने बात अगरें, तो अपने पास बहुत तो same नहीं हो सकता, maximum in value, किस की बात और यह current की, तो current है, maximum होगी series के अंदर, maximum in series circuit and minimum in parallel circuit, यह अपने पास answer हो जाते हैं, तो यहां पर अपन बात करेंगे, rlc series circuit के अंदर resonance पे current maximum होती है, जब कि parallel के अंदर resonance पे current है, वो minimum हो जाती है, next question, what other of the electric current is also present in the fluorescent lamp and cause lossage in the efficiency of the lamp, विदुधारा का कौन सा अन्य प्रभाव परती दिप्ता लेम में उपश्तित होता है, और लेम की दक्सता को प्रभावित करता है, वो क्या होता है, विदुधारा का कौन सा प्रभावित करता है, वो क्या होता है, विदुधारा का कौन सा प्रभावित करता है, देखते हैं, next question देखते है, maximum power in the sound load इच, इसके अंदर maximum power कितनी है, तो द्यान जी का यहां पर आप इसको source माल सकते हो, zs होगे है, यह zl लोगे है, तो zl की value आपके पास में होगी zs का complex conjugate, तो zl आपके सामने होज़ाता है, 10 minus 8 to 20, ठीक है, यानि आप अगर बात करें, इसका यह real part होगे है, यह इसका imaginary part होगे है, तो इसमें यह दिए अपन resistance की बात करें, तो resistance को आप 10 मान सकते हो, यहां से, ठीक है, तो maximum power क्या हो जागी, v square upon 4 rth, तो v square यानि 50 into 50 upon 4 into rth, आर्टी जोगे, आपके पास में 10, यह 0 cancel होजगा, 25, 2500 बटे 4, यह आपके पास में 28.5, इसको दूसरी हित्र के से, आप solve करना चाहूं, तो दूसरी हित्र के से, आप इसको solve करो, तो total resistance आपके सामने कितना आए जाएगा, total resistance होगे, आपके सामने 10 और 10 ही इसका, यानि 20 होजएगा, यह दोनों imaginary part cancel होजगे, तो resistance होगे, आपके सामने 20, अब यहांसे आप current रिकाल दीजीगा, current की विली क्या होजगी, v square r से, v आपके सामने 50 है, और resistance है आपके सामने 20, यानि 5 बटे 2 आपके सामने आगी current, 5 बटे 2 होगा मनलब die, 2.5 आपके सामने आगी current, ठीक है, यानि 25, 25, 625, बटे 10 यानि आपके पास answer होगा, 5, 6, 1, 5 तो इस तर्की से आप description को दोनों तर्की से solo कर सकते हो, next question आपके सामने आपके सामने है, नीची देगे परिपत में आप शिक जाल धरों की संग्या बताईए, तो नमरों मेस करेंट से रिक्वार्ड इन तक circuit गिवन भी लो, तो इसके अंदर आप देखोगे एक तो ये बन गए, एक ये बन रहा है, दो, अगर एक ये देखोगे आप इस तरीकी से, यान एक ये बन गए, तीन, एक ये बन चुगा, चार, और एक ये पाच, तो इसके इस तीन इसमें बन रहे, चार और पांच, तो इसके अंदर टोटल लूप कितने बनने वाले, पांच, नेच्ट क्यूशन है, नीचे देखे परिपत में वाल्टेज फंक्शन, तो आर्ड में उसस सक्ति ग्याद किजीगा, अपने को दे रखें, इन दे सर्किट शो, बिलो तो वाल्टेज फंक्शन इस इतना, एवरेज पावर आपको बतानी है, तो आपको पता होना चाहिए कि एवरेज पावर अपन किसको बोलेंगे, एवरेज पावर की बात करें, तो अपने पास होते है, वी आर्मस स्क्वाइर बटे आर होता है, यानि वी आर्मस कहां से ले कि आर की विडियो आपको 25 दे रहे हैं ठीक है तो यह 25 करेंश में भाग गया है छह बार और यह हो जागा दो दो का यहां पर कैंसल हो गया पंद्राट इपनतारी सेंस चार्सों पच्छास वाट अपने पास अन्सुरा जाएगा और अके एस्योषण देखता है कि फ्रिक्वेंस्य मल्टिपलीक्शन राईजिस्टर पूच एक तो आपने को यह आपने को फ्रिक्वेंस्ट्सी मल्टिपलेक्शन चाहिए वाई यह रेजिस्टर तो अपने कि कि को यूचिव में करेंगे डायाट का, अगर हम T.0 प्लस और प्रारामी की स्टधी सुनने हैं, तो नेमन में से कौन सा ओपन सरकीट की तरह भियाव करेगा, T.0 प्लस पे कौन सा ओपन सरकीट की तरह भियाव करेगा, Inductor या Capacitor या आपका Register, ओपन सरकीट की तरह पुचा गया देहन जी का ओपन सरकीट टी ब्राबर जिरो पर तो टी ब्राबर जिरो पर उपन सर्क्रीट की तरह भीयव कोना करेगा अगर अपना बात करेंगे अपना जो रेजनेंस है तो इस तरीकी से अपना ग्राफ बनता है एक में अपना जो ग्राफ हो इस तरीकी से बनता है तो किस में केपिसीटी होता है किस में इंडक्टीव होता है यह अपने को बताना है इसका ध्यान दखिएगा आपको सिरीज सर्क्रीट है वह आपका इंडक्टीव होएगा और जो पेरलल सर्क्रीट है वह आपका इंडक्टीव होएगा रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी से कम फ्रिक्वेंसी के उपफर आपका सीरीज सर्क्रीट है केपिसीटीव भिएव करेगा और आपका जो पेरललल सर्क्रीट है वह इंडक्टीव भिएव करेगा तो इसमें आप देख सकते हो यह आपको सीरीज का दिया हुए एक का दिया है यहाँ पर सीरीज का एक पर किकि एरेजनेंट प्रिकेंश है कि इससे निचे इफ्लिप बात करो गाल wherever तो यहांपको केपर सीगल यहां पर आक्सी की गलिका अचसवसे ज्यादा equal हो गया और इससे कम इससे कम हो जाएगा यानि अक्सी ज्यादा हो गया यानि capacity हो गया और यह inductive हो गया यह किसका लिए ग्राप series का और आपको parallel का करना है इसका just opposite हो जाएगा condition change हो जाएगी inductive and capacity reactions are equal at this point तो ध्यांत जी के screen यहां से यह है series resonance की condition यहां पर capacity और इसके बाद में inductive the value of current at resonance in a series rlc circuit is affected by the value of ध्यान जीजिगा value of current i की value at resonance in series rlc circuit is affected by the i की value आपन किसे देते है वी बाई z से देते है और z हो यह वो अजिता है अपने पास r square plus xl minus xc का whole square होता है ठीक है count root resonance condition पर क्या होगा xl और xc दोनों बरबर हो जाएगा तो z की value only r के द्वारा दी जाती है तो resistance only r पर depend करेगा capacity और inductance इन दोनों का कोई रोल नहीं होगा किसके ओपर at resonance यहां पर अपने पास answer किया जाएगा only one next question in series lcr circuit at resonance series lcr circuit at resonance पर क्या होता है अपने देखा था इसमां current तो होती है maximum और यह resistance होता है यह impedance होता है minimum तो current maximum power factor is zero power factor zero होता है resonance condition के ओपर power factor हमें से unity होता है तो power factor होगे unity तो यहां पर अपने पास answer जाएगा current is maximum power factor is unity current maximum क्यों होता है क्योंकि यहां पर जो impedance है वो होता है minimum और power factor unity क्यों होता है क्योंकि XL और XC दोनों ब्रबर होगे तो cos भाई यह वो दिया जाता है आर बाई जेड़ से और जेड़ ब्रबर आर हो गया तो यह होगे आर बाई आर से तो cos भाई की विल्य क्या हो जाएगी one इसलिए power factor है वो unity होता है the superposition theorem is applicable to superposition theorem आप किसको बहुते हो जैसे कि suppose मैंने यहां पर voltage source लगा रहा गया है और यहां पर मैंने current source लगा रहा गया है अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब है जैसे कि first case में क्या करूँगा मैं इसको इसके internal resistance में बदल दूँगा इसको open कर दूँगा यानि only यह active है इसको active करके इस branch में जैसे मैंने current find कर ली i1 दूसरे case में क्या करूँगा इसको sort कर दूँगा और इस source के current इसमें current find करूँगा i2 और जो मेरे को अगर इसमे final current निकान नहीं है तो total current हो जागी i1 प्लस i2 यह कहला थी हो superposition theorem तो superposition theorem is applicable to किसके पूर applicable होती है current only नहीं voltage होता है बहुत current and voltage current voltage and power तो यहां पर अपने पास correct answer रहेगा C बहुत current और voltage के लिए superposition theorem लगव होती है इस को अपने को मेच करना है अपने को एक list देर किया इस list को list 2 से मेच करना है यहां पर अपने को देर का है force measurement यहां पर torque measurement यहां पर acceleration measurement इनको अपने को देखना है कि force किसके अंदर होता है तिन अप्सन इधर दे रहे हैं, यहां पर अपने किस से मेच करेंगे, तो force को अपने मेच करते हैं, cantilever beam के साथ में, अपने जो torque होता है, torque measurement को अपने करते हैं, flat spring के साथ में, और जो acceleration होता है, acceleration को अपने मेच करते हैं, सिस्मेक मास के साथ, बुकम्पे दर्यमान, इलेक्ट्रोन नभी के चारोर भहुत तेजी से गुमते हैं, अपके अंद्रिय बल की विरूत किस परकार का बल लगता है, जो electrons को उनकी कक्सा में बनाए रखता हैं, proton neutron नभी में पर जेंट होता है, electron बहार चकर लगाते हैं, तो electron नभी के वह चारोर भहुत तेजी से गुमते हैं, यह अपके अंद्रिय बल की विरूत किस परकार का बल लगता है, जो electron को उनकी कक्सा में बनाए रखता है, अकर्शन का इस्थ्री विदुत बल, electrostatic force of attraction, electromagnetic, gravitational यह अधेशियो, तो यहां पर आपका आन शुरू हो जागा, electrostatic force of attraction, एक अनो और एक आयन में क्या अंतर होत हो, ठीक है, इसका atom क्या होगा था, atom एक उदाश यह माना जाता है, आयन होता है, उसके उपर positive negative charge किसी परकार का भी हो सकते हैं, तो देखिएगा, ions are always large mass, ions are neutrally particles, ions are always charged particles, while the atoms are neutral, तो यहां पर अपने पास answer क्या होता है, C के साथ में, आयन होता है, हमेसा अभिसित करना होता है चाहिए उनके पर positive होगा, चाहिए negative होगा, यानि वो अभिस्त होगे, जबकि जो atom होगा, वो बिल्कुल totally neutral होगा, next question है, which of the following statement is true about the conductor position marked 1, इसके बारे में, यह आपके पास में यह conductor है, इसके बारे में सही क्या है, चालक कि इस बिंदु का पर्ति के विरुद निश्चित भ बोलता होती है, चालक से एक विदु धरा परवायत होती है, यह अपना answer से जगा, यह positive terminal है, और यह यह दी पूरा path बन रहा है, यहाँ देखिए का, complete path बन रहा है, complete path बन रहा है, और यह इसका positive terminal है, यह negative terminal है, और पूरा circuit है, यानि इसमें से क्या हो जाएगी, current I flow हो जब S को close किया, S को close कर दिया, तो V1 और V2 किस तरी किसे change होगा, ध्यान जी का, पहले S1 आपका open है, यह दि S1 आपका open है, तो यहाँ पर ध्यान जी का, यह दोनो resistance क्या हो जाएगा, यह दि R1 R3 parallel में है, तो R1 R3 equivalent बाल्दू में इसको, तो R1 R3 equivalent क्या हो जाएगा, यहाँ यह R3 तो आपका 0 है, यहाँ only R1 होगा, यह किसके equal है, only R1 होगा, तीक है, और ध्यान जी किया, जिसी मैं S को sort करता हूँ, इसको sort किया मैंने, तो R13 equivalent किसके बरबर हो जागा, R1 parallel R3, तीक है, इस case के अंदर, resistance की value क्या है, बढ़ेगी, और इस case के अंदर, इनको मैं sort करता तो, रेजिस्टेंश की value घटेगी, क्यांकि parallel combination मैं resistance की value down हो जाती है, अब द्यान दी जिगा, यदि यह इसको, पहले है, इसको मैं, resistance की value down हो रही है, पहले पहले only एक resistance, दो, रेजिस्टेंश इते हैं, यह रेजिस्टेंश की value ज्यादा थी, तो current की value कम थी, ठीक है, अब resistance की विल्य क्या होगी रेजिस्टेंस की विल्य इसको सोट करते कम हो गई रेजिस्टेंस कम हो गया तो करेंट की विल्य बढ़ेगी करेंट की विल्य बढ़ेगी तो वोल्टेज वीटू बढ़ेगा ठीक है लेकिन यह रेजिस्टेंस कम हो गया आपका तो रेजिस्टेंस कम हो अभट गई? currentः बढ़ने से ये बड़ा ये दाून खियोआ क्योंगि ये जो ThatD quelle compr coke Rush akat एक्रोस वोल्ट में कर आटेसर रिजह ООगं में क्विद्वी दोकर्ण का कारी करते हैं? नहीर चांटक्क की बात हो यह है अगर थ Hundreds होता है तो वहां कि इंदर किसी की वज़ेसी होता है only electrons की बज़ेसे purely सबसुरुष T 10 ौइवी अकड़ी में lamp को switch on किया जाते हैं याइन इसको आप बंद करते हो تو switch on कि जाने की क्षिण से lamp के प्रकाशित होने में इतना समय लगेगा जैसे switch आपने चालो किया तो lamp या बलब जलने में कितना समय लगेगा इसके अंदर कोई समय नहीं लगता है बिल्कुल instantly जल जाता है जैसे प्रकास की speed होते है light speed होते है वैसे यह उतनी speed से चल जाता है यहां पर अपने पास answer जगा d at time the time practically is zero because the velocity of the propagation of electric current is almost that of light तो इसके अंदर जो time mantra लगने वाल है वो बिल्कुल zero होगा यानि हाथ वा हाथ ती speed ली जल जाएगा बलब next question electrons flow through the metallic conductor show in the figurage दरसा गई अकरती में दाथविक संचालन द्वारा electron प्रवाइथ हो रहा है इन इलेक्रोनों की अनुमानित गती क्या होगी इन इलेक्रोनों की speed बतानी अपने को approximately equal to the velocity of light approximately two-third of the velocity of light approximately equal to the velocity of sound तो यहां पर अपने पास answer क्या हो जाएगा equal to velocity of light और velocity light को अपन कीतना मान्दे तीन इंटू 10 की पावर 8 मेटर परती सेकिंड मान्दे velocity of light यहां पर एफ थ्री रेजिस्टेंस से आर कनेक्टेड एश ओने इन दे फिगर equivalent resistance पुछा गया है equivalent resistance क्या होगा 2 पलस 3 पेलेल 6 यह अपने पास होगया equivalent तीन और छेगा प्रेलल कितना होगा तीन इंटू 6 बटे तीन प्रेस छे यानि छती 18 बटे 9 यानि दो दो यह होगया दो यह होगया तो टोटल कितना होगा च्यार तो अपने पास आंशर होगा च्यार the electromagnet is made of electromagnet कि से मिलके बने होते हैं soft iron core soft iron plus current passing current passing its steel core still core with current passing its . तो यहां पर अपने पास आँश जागा soft iron plus current passing around it its electromagnet बनाते हैं तो soft iron plus current passing through it यहां पर which of the resistance is represented by the curva यहां पर ध्यान जी का resistance यहां पर voltage है तो यह किसका है यहां पर ध्यान जी का voltage के साथ में इसका resistance बढ़ रहा है इसका मतलब ही किससे से रिलेट करेगा, potentiometer, layer resistance, hot या cold, hot या cold, hot में जाओगे या cold में जाओगे, धहन दिए, voltage के साथ में resistance बढ़ रहा है, यानि इसको आपन किस से रिलेट करेंगी, hot conductor से हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ को अगर बात करेंगे, hot होगे, यहां पर इसमें देखिएगा, negative temperature coefficient और यहां पर positive temperature coefficient, तो यह आपका रिलेट करेगा, NTC से, hot conductor से रिलेट करेगा, next question, the resistance of a conductor when its temperature is increased, जब temperature कोई भी conductor है, उसका resistance क्या होगा, जिससे आप temperature increase करते हो, तो यहां पर आपका answer जेगा, के साथ में, increase, ठीक है, positive temperature coefficient, यानि अपन कह सकते resistance, अगर temperature आप बढ़ा रहे हो, तो उसका resistance आपका बढ़ेगा, अंसर जेगा, अपने पास में, increase, which of the following does not have dual relationship, जिएके option में से बताने की dual relationship किस में नहीं है, current voltage, inductance, capacitance, tie-set, cut-set, resistance, reactance, तो यहां पर आपका answer जेगा, D, current voltage है, inductance, capacitance है, tie-set, cut-set है, लेकि resistance, reactance है, तो दोनों same ही हो गए, ठीक है, तो यह कोई इनका ड्यूर नहीं है, तो answer जेगा, अपने पास D, तो यह था अपना set, 19, पसंद रहे तो लाइक जुरूर कीजिगा, चैनल को subscribe कीजिगा, comment कीजिगा, thank you for watching.